विपक्ष के कड़े विरोध के बाद खट्टर सरकार ने जबरन धर्मांतरण को रोकने के लिए सदन में लाए गए विधेयक को पारित कर दिया। कांग्रेस के सदस्य इस विधेयक के विरोध में सदन से वाकआउट कर गए। हरियाणा विधानसभा उपाध्यक्ष रणवीर गंगवा ने बताया कि बजट सत्र के दौरान सदन में कुल 18 बिल पेश किए गए, जिसमें से 15 विधेयक पारित किए गए, जबकि दो बिल को सिलेक्ट कमेटी के पास भेजा गया है और एक बिल को वापस लिया गया है। बजट सत्र में आखिरी दिन सदन में किन मुद्दों पर चर्चा हुई, कितने विधेयक पारित किए गए और कांग्रेस क्यों सदन से वाकआउट कर गई, इस बारे में खास बातचीत की हमारे संवाददाता अनिल कुमार ने हरियाणा विधानसभा के उपाध्यक्ष रणवीर गंगवा से।
बजट सत्र के दसवें और आखिरी दिन सदन में किन मुद्दों पर चर्चा हुई, इस मेरे साथ हैं हरियाणा विधानसभा के उपाध्यक्ष रणवीर गंगवा। इनसे जानते हैं कि सदन में आज क्या कार्रवाई हुई है। जी गंगवा जी।
आज सदन के अंदर कई अहम मुद्दों पर चर्चा हुई, कई बिल भी पास किए गए और विशेषकर जो एक कॉलिंग अटेंशन पे भी जो है वो चर्चा हुई और इसके साथ साथ जो एक शॉर्टकालीन जो है अल्पावधि चर्चा जो है वो भी इस पे जो है हुई। और उसके बाद में लास्ट के अंदर जो एक अहम बिल जो जबरन धर्म परिवर्तन का बिल था वो भी आज जो है पास किया गया है आज विधानसभा के अंदर। और इस विधानसभा में इस जो सेशन है ये दो तारीख से शुरू हुआ था और आज 22 तारीख हो गई, टोटल 21 दिन चला जिसमें कुछ छुट्टियां भी रही और टोटल मेरे ख्याल से 12 सिटिंग जो है इसकी हुई है। तो एक मैं कहूँगा कि सबसे लंबा सेशन जो है हरियाणा के इतिहास में मैं कहूँगा ये जो है सेशन इस बार वाला रहा है। और एक नए नए तरीके से यानी बिल बजट पेश होने के बाद में एडोक कमेटियां भी बनाई गई, आठ एडोक कमेटियां जिन्होंने अलग अलग सब्जेक्ट के ऊपर चर्चा करके और अपनी अपनी रिपोर्ट जो है माननीय मुख्यमंत्री महोदय को सौंपने का काम किया कि किस मद में कितना पैसा है और कितना किया जाए, अपनी ओर से भी कहा गया। इससे पहले भी माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने बजट पेश करने से पहले भी तमाम विधायकों से, पक्ष के, विपक्ष के और आम लोगों से भी राय ली। तो एक बहुत ही शानदार तरीके से और एक अलग तरीके से ये जो सेशन जो है आज जो है वो संपन्न हुआ है।
गंगवा जी, टोटल सदन में कितने बिल पेश किए गए हैं, कितने पारित हुए हैं और कितने सेलेक्ट कमेटी को गए हैं और कितने बिल विड्रा हुए हैं?
स्पोर्ट्स बिल जो एक सिलेक्ट सिलेक्ट कमेटी को गया था, एक तो वो इसमें पारित किया गया है इस सेशन के अंदर, और टोटल 18 बिल आए, जिसमें से एक बिल रिटर्न हुआ, दो बिल सिलेक्ट कमेटी को गए हैं और 15 बिल इस पूरे सेशन के दौरान जो है वो पास किए गए हैं।
गंगवा जी, सदन में किस मुद्दे को लेकर हंगामा हुआ और यहाँ तक कि नीरज शर्मा ने ये भी प्रतिज्ञा की कि वो जब तक भ्रष्टाचारी के खिलाफ कार्रवाई नहीं की जाती वो जूते नहीं पहनेंगे और सिले हुए वस्त्र धारण नहीं करेंगे।
करप्शन का मुद्दा फरीदाबाद के अंदर यूएलबी का था, उसके अंदर नीरज शर्मा जी ने उठाने का काम किया था और उनको इस बात का एश्योर भी किया था मंत्री द्वारा, माननीय डॉक्टर कमल गुप्ता द्वारा, कि हम एक जल्द से जल्द जो दोषी होंगे उनके खिलाफ जो है पहले उसका तफ्तीश करके और उसके बाद में हम जो भी दोषी होंगे उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करेंगे। इसके बावजूद भी उन्होंने एक, मैं कहूँगा कि एक पॉलिटिकल या अपनी तरफ ध्यान आकर्षण करने के लिए कई बार करते हैं, क्योंकि या तो सरकार की तरफ से आश्वासन ना मिलता, सरकार की तरफ से माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने भी और उस समय सदन के अंदर डॉक्टर कमल गुप्ता भी जी भी थे जो यूएलबी मिनिस्टर है, और dushyant chautala जी उप मुख्यमंत्री थे, उन दोनों की तरफ से ही ये आश्वासन दिया गया कि हम एक टाइम बाउंड तरीके के इसके अंदर ही जो है इनके खिलाफ कार्रवाई कर देंगे। लेकिन उसके बावजूद उन्होंने इस बात की चर्चा तो जैसे मैंने पहले कहा कि कई बार आदमी अपनी तरफ से ध्यान आकर्षण के लिए इस टाइप की बातें जो पॉलिटिकल स्टंट ही मैं कहूँगा उस टाइप का करने का काम ही किया। और इसके अलावा जो जबरन धर्मांतरण की बात थी उस पर भी कांग्रेस के जो हमारे जो साथी है, कांग्रेस के मेंबर हैं, उन्होंने उसका विरोध करने का काम किया और लास्ट में उन्होंने वाकआउट करने का काम भी किया था।
गंगवा जी, जो धर्मांतरण का बिल आपने काफ़ी पहले इंट्रोड्यूस कर दिया था, जिसका आज सदन में विपक्ष ने विरोध किया है, तो किन बिंदुओं पर वो विरोध कर रहे थे?
उनका ये कहना था कि जब ऑलरेडी इस टाइप के कानून बने हुए हैं कि अगर कोई इस टाइप से करता है तो उनके ऊपर एक्शन होगा और इसलिए हम आज अब इसको, इसको कोई लाने की ज़रूरत नहीं है। या मैं कहूँगा कि एक हमारे यहाँ परंपरा है कि केवल विरोध करने के लिए ही विरोध करते हैं, क्योंकि संविधान के अंदर अमेंडमेंट होते रहते हैं। माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने बताया कि लगभग हमने सवा सौ बार जो है उसके अंदर अमेंडमेंट अब तक हुआ है। अब पीछे जो हमारे जो बच्चियों के खिलाफ जो क्राइम होते थे, चाहे वो रेप के मामले थे, चाहे और दूसरे छेड़खानी के मामले थे, उसके अंदर दस साल तक की सज़ा का प्रावधान था, लेकिन उसके बावजूद वक्त और हालात के हिसाब से अमेंडमेंट करना पड़ता है। इसके अंदर भी हमने उम्र कैद तक और फांसी तक की सज़ा भी सेंट्रल गवर्नमेंट ने अमेंडमेंट ला करके उसमें करने का काम किया है, क्योंकि वक्त के हिसाब से समय के अनुसार उसमें चेंज किए जाते हैं। अब जब मामले ज़्यादा आने लगे जबरन धर्म परिवर्तन के, या केवल कोई मैरिज के लिए ही किसी ने धर्म परिवर्तन कर लिया, इस टाइप के जब मामले आने लगे, या कोई लोभ लालच दे करके कोई धर्म को परिवर्तन कराने का काम करते हैं, तो उसके खिलाफ फिर कड़े कानून भी बनाए जाते हैं। और उसी के अंदर आज के समय के हिसाब से माननीय मुख्यमंत्री महोदय ने पूरे हाउस को बताने का काम किया कि हम इस समय के हिसाब से इसके अंदर अमेंडमेंट लेकर के आए हैं।
ये थे मेरे साथ हरियाणा विधानसभा के उपाध्यक्ष रणवीर गंगवा। इन्होंने बताया कि बजट सत्र में 18 बिल पेश किए गए हैं, जिसमें से 15 विधेयक पारित किए गए हैं और एक बिल जो है विड्रा किया गया है और दो बिल सेलेक्ट कमेटी को भेजे गए हैं। वहीं इन्होंने ये भी बताया कि जबरन धर्मांतरण को रोकने के लिए भी बिल पारित किया गया है, जिसका विपक्ष ने विरोध किया और सदन से विपक्ष के सदस्य वाकआउट कर गई। Anil Kumar, total news, Chandigarh.